सब्सक्राइब नाव फॉर आल दे लीटिस्ट एंड ट्रेंडिंग अप्डेश्ट इस केरेक्टर में संजीदा के अभीने की सभी ने जनकर तारीफ की इसी बीच अब एक्ट्रेस ने हालगी में दिये हुए एक इंटर्वी में अपनी नीजी जिन्दकी से जुड़े हुए कई सारे खुलासे किये हैं इस दोरान उन्होंने आमिर अली से शादी तलाक और बीटी के बारे में बहुत कुछ कहा साथी एक घटना का भी खुलासा किया जब उनके साथ नाइट कलब में छेड़ चाड़ हुई जिसके बाद वो सदमे में चली गई थी दरसल संजीला ने हाली में एक इंटरव्यू में बात की है इस दोरान उन्होंने नाइट कलब की घटना का जिक्र किया और बताया कि इसके बाद वो बहुत कुछ सोचने पर मजबूर हो गई थी उन्होंने बताया था कि उन्हें वो घटना हल्की हल्की याद है इसमें एक महिला शामिल थी वो नाइट क्लब में गई हुई थी तभी एक लड़की उनके पास से जा रही थी और उसने वहाँ से गुजरते वक्त उनकी ब्रेस्ट को छुआ और वहाँ से चली गई इस वाक्य के बाद वो शौक डर रहे गई इसके साथ ही संजीदा शेक ने अपनी बात को आगे बढ़ाया और कहा कि अकसर सुना जाता है कि आदमी महिला की बैक पर मारता है उसके साथ गलत वहवार करता है उनका माना है कि लड़कियां भी कुछ कम नहीं है कोई भी हो अगर वो गलत रहा पर चल रहा है तो किसी की भी परवान नहीं करेगा बस चलता चला जाएगा एक्ट्रस कहते हैं कि इसका किसी आदमी और ओरत से लेनाने देना नहीं है उनका मानना है कि जो गलत है वो गलत है अगर किसी महिला ने भी किसी के साथ गलत किया तो इसके बारे में बताना चाहिए संजीदा ये भी मानती है कि पीडित होने का दिखावा करना बहुत ही वायाद होता है संजीदा का पती आमिर अली से साल 2020 में तलाग हो गया था महीं इस तलाग को लेकर एक्ट्रेस ने कहा कि उस समय वो सबसे ज़ादा तरनाओं में थी खुद को अभागन समझने लगी थी लेकिन समय के बाद ही वो इन सबसे उबर गई और खुद से प्यार करने लगी इन सबसे उबरने में एक्ट्रेस खुद को लखी मानती है कि वो इन सब चीजों से जल्दी बहार आ गई आप वो बेहत ही खुश है आपको बता दें कि वीते साल ही संजीदा अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर एक बार फिर से सुर्ख्यों में आई थी उनका नाम हर्शवर्दर लाने के साथ जुड़ा था खबर थी कि दोनों एक दूसरे को डेट कर रही है हाला कि बाद में एक्टर ने इस बात का खंडन कर दिया था उन्होंने कहा था कि उन्हें ऐसी खबरों से फर्क नहीं पड़ता है ऐसी दोना अपडेट्स के लिए जुड़री है इंट्रेट नीज के साथ इस पर क्या कहना चाहेंगे निचे कॉमेंट सेक्शन के जरी अपनी राइज जरूर बताएं सब्सक्राइब ना वर आल लेटेस्ट एंट्रेंडिंग अपडेट्स